जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel railway tak में। तो दोस्तों, इस समय का सबसे बड़ा पैनल जारी कर दिया गया है जो कि साउथर्न Railway के द्वारा जारी किया गया है, जिसमें नंबर ऑफ़ कैंडिडेट की बात करें तो 7,960 कैंडिडेट का प्रोविजनल पैनल जारी कर दिया गया है। यहाँ पर सेकंड पॉइंट की बात की जाए कि प्रोविजनल पैनल आपको कंफर्म और राइट नहीं देता है कि आपका सिलेक्शन या अपॉइंटमेंट हो गया है। और तीसरा पॉइंट सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है, जिसमें कि आप सभी देख सकते हैं कि यहाँ पर एक एडिशनल कैंडिडेट करके बोला जा रहा है, यानी कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल में जो भी कैंडिडेट फेल हो जाते हैं, इसके बाद जो वैकेंसीज खाली रह जाती है उसके लिए दोबारा से यानी कि सेकंड डीबी लिस्ट भी निकाली जाएगी। इसके बाद यहाँ पर फोर्थ पॉइंट की बात की जाए तो सभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट है, इनका फिर दोबारा से चेकअप होएगा। ये आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो लगभग तीन से सात दिन तक चलता है, जिसमें कि सभी डॉक्यूमेंट को पूर्णतः बारीकी से चेक किया जाता है। जिस कोई भी गलत इन्फॉर्मेशन पाए जाने पर आपको Railway में जॉब नहीं दिया जा सकता है। इसके बाद फिफ्थ पॉइंट में यहाँ है कि जो प्रोविजनल पैनल बनाया गया है उसमें पूर्णतः सावधानी बरती गई है। इसके अलावा अगर कुछ गलती पाए जाने पर आरआरसी चेन्नई को ये राइट है कि वह किसी भी तरह का एरर पाए जाने पर अपनी मिस्टेक को सुधार सकती है, वो उसके पास राइट है। इसके सिक्स पॉइंट में कैंडिडेट को ये सलाह दी जा रही है कि आप किसी भी तरह के एजेंट या कोचिंग सेंटर से भारतीय Railway में जॉब पाने के लिए पैसे का लेन देन ना करें, क्योंकि Railway का इन सभी से कोई भी संबंध नहीं होता है। जो Railway में जॉब मिलती है वह पूर्णतः योग्यता के अनुसार दी जाती है, जिसमें कि आपको सीबीटी एग्ज़ाम क्लियर करने के बाद रनिंग और मेडिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन इन सभी प्रोसेस से निकलना पड़ता है। इसके बाद यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि कौन से कैंडिडेट, कितने कैंडिडेट को कौन सी पोस्ट दी गई है। तो यहाँ पर आप देखेंगे पहले नंबर पर यहाँ पर दिखाया जा रहा है assistant workshop mechanical department category में कितने कैंडिडेट को यहाँ पर जगह दी गई है। तो यहाँ पर देखेंगे आप 239 कैंडिडेट हैं जिनको असिस्टेंट वर्कशॉप मैकेनिकल डिपार्टमेंट दी गई है। इसके बाद यहाँ पर नेक्स्ट की बात करें तो असिस्टेंट वर्कशॉप मैकेनिकल डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है। इसमें नंबर ऑफ़ कैंडिडेट को जो पोस्ट ऑफर की गई है वह 628 है। इसके बाद असिस्टेंट ब्रिज में यहाँ पर 14 है, असिस्टेंट सी एन डब्ल्यू में तो ये बहुत ही अच्छी पोस्ट मानी जाती है, जिसमें कि 541 कैंडिडेट को ये पोस्ट ऑफर हुई है। इसके बाद असिस्टेंट डिपोट यानी कि स्टोर स्टोर डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, इसमें 117 कैंडिडेट को ये जॉब ऑफर हुई है।
इसके बाद असिस्टेंट लोको सेड जो कि डीजल मैकेनिकल डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, उसमें 91 कैंडिडेट को ये पोस्ट ऑफर हुई है। असिस्टेंट लोको सेड इलेक्ट्रिकल की बात की जाए तो यहाँ पर 48 कैंडिडेट को ये पोस्ट ऑफर हुई है। Assistant operation electrical electric department के अंतर्गत जो आता है उसमें मात्र में पाँच कैंडिडेट को ये जॉब ऑफर हुई है। पॉइंट्समैन की बात करें तो ये सेकंड हाईएस्ट कैटेगरी है जहाँ पर सबसे ज़्यादा कैंडिडेट को ये जॉब ऑफर हुई है, जो कि ट्रैफिक डिपार्टमेंट के अंतर्गत सबसे अच्छी पोस्ट मानी जाती है। पॉइंट्समैन में नंबर ऑफ़ कैंडिडेट की बात करें तो यहाँ पर जो टोटल कैंडिडेट को ये पोस्ट ऑफर हुई है उनकी संख्याएँ हैं 1505, यानी कि 1505 कैंडिडेट को ये पोस्ट ऑफर हुई है। इसके बाद असिस्टेंट सिग्नल एंड टेलीकॉम यानी कि एसएनटी डिपार्टमेंट में जो कैंडिडेट हैं उनकी संख्या 336 है जिनको ये पोस्ट ऑफर हुई है। इसके बाद असिस्टेंट ट्रैक मशीन जो कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, इसमें जो पोस्ट ऑफर हुई है उन कैंडिडेट की टोटल जो संख्या है वह 437 है। इसके बाद assistant TL and AC electric department की बात करें तो इसमें कैंडिडेट की संख्या 150 है और assistant TL and AC workshop में यह मात्र में 106 है। इसके बाद असिस्टेंट टीआरडी यानी कि इलेक्ट्रिक डिपार्टमेंट के अंतर्गत जो आता है इसमें एक सौ छियासठ कैंडिडेट को यह पोस्ट ऑफर हुई है। अब बात करें assistant track maintainer grade four की जो कि इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के अंतर्गत आता है, इसमें सबसे ज़्यादा हाईएस्ट कैंडिडेट को ये पोस्ट ऑफर हुई है। इसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट की जो टोटल बात करें तो यह सबसे ज़्यादा है इस समय। पॉइंट्समैन सेकंड हाईएस्ट नंबर पर है और ट्रैक मेंटेनर ग्रेड फोर यह पहले नंबर पर है जो कि सबसे ज़्यादा इन सभी को ये पोस्ट ऑफर हुई है, जिसमें कैंडिडेट की जो संख्या है वह 2204 यानी कि 2204 कैंडिडेट को ये पोस्ट ऑफर हुई है। इसके अलावा यहाँ पर सीसीए कैंडिडेट को 1914 कैंडिडेट को ये अलग अलग पोस्ट दी गई हैं। इन सभी पीडीएफ में आप अपना नंबर सर्च कर सकते।
इस पीडीएफ फाइल को आप आरआरसी साउथर्न रेलवे की वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, जिससे कि आप अपना रोल नंबर इस पीडीएफ में सर्च कर कर देख सकते हैं।
इस पैनल लिस्ट के बारे में आपकी क्या राय है वह आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, क्योंकि यह 7960 सबसे ज़्यादा कैंडिडेट, इसके अलावा यहाँ पर अभी लगभग 1600 कैंडिडेट अभी पेंडिंग में हैं जिनका कुछ पोस्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और मेडिकल में जो अभी छात्र पेंडिंग में है उनको पोस्ट मिलेगी और बाकी जो पोस्ट है उसके लिए सेकंड डीवी यानी कि सेकंड डीवी लिस्ट निकाली जाएगी, जिसमें कि अगर आपका पॉइंट फाइव या एक नंबर तक आपका नंबर कम है सदर्न Railway में तो आपका चांसेस है कि सेकंड डीवी लिस्ट में आपका नाम आ सकता है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। इसके अलावा आपके मन में किसी भी तरह का कोई डाउट या क्वेरी है तो वह आप मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं। और अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब Railway tak और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।